कि आजंग और गारनिक के gusting एजिंगे बहुत सारे उक्स मेंख्यंजन योज होते हैं हर किसी का अपना अलग अलग तरीके से काम करता है तो आज हम उन और गारनिग केमेस्ट्री के रिए जेस्ट के बात करेंगे डीफेर्न डीफेर्न अगसरीज इंग्छ इंच मिलाओ किमिस्ट्री अब जैसे कि हमाँंगा पास इजय और गानिक केमिस्ट्री के ऑक्सादाइजी एज़ें हैं हम उनकойти चार केग्री इड़्ऐ कर सकते हैं जैसे कि हमारे पास first category है, नहीं जो पहली category oxidizing agent के हैं, यह है mild oxidizing agent. These are mild oxidizing agent. उसमें जो सबसे पहला नाम आ जाता है, वो पहला नाम है हमारे पास phalanx solution का. Filling solution is a mixture, एक mixture है, of copper sulfate, along with sodium, potassium, tartarate. इस sodium, potassium, tartarate को रॉशल सॉल्ट भी कहा जाता है. यह जो mixture है, यह blue color का है. अब यह blue color का mixture है, जिसमें copper sulfate की वज़े से color आ गया है, यह convert हो जाता है Cu2O में, जो की एक red precipitate है. अब यहाँ पर यह blue color है, यह blue color खतम हो जाता है, और यह red precipitate यहाँ पर सामने बन जाता है. तो अब यहाँ पर हुआ यह है कि copper plus 2 oxidation state से copper plus 1 oxidation state में convert हो गया है. तो यहाँ पर यह failing solution is reduced हो गया है, और जिस भी substance के साथ इसने react किया था, वो substance oxidized हो गया है. तो यहाँ पर failing solution is an oxidizing agent. अब यह failing solution क्या क्या कर सकता है? सबसे पहली चीज़, यह falling solution सारे aliphatic aldehydes को oxidize कर देता है. यह alpha hydroxy ketones को oxidize करता है. alpha hydroxy ketones का मतलब यह है कि हमारे पास है CH2 OH और फिर यहाँ पर C double bond O है. तो इस वाट वी कॉल अज़ अलफा hydroxy ketones. तो यह alpha hydroxy ketones को oxidize कर देता है. यह aromatic aldehydes को, जैसे कि benzaldehydes को oxidize नहीं करता. तो यह failing solution का limitation है. failing solution के बाद, let us get along with the next compound. जब आँ नेक्स compound की बात करते हैं. जब छावलियों के यह इजा है. जब शावलियों कर दोने हैं. जब दिने का मतलब मातलब मातलब यह रहाँ लावलियों को प्काशों को यहाए बाता हैं.